बहुत सारी लोगों का जाती रिजेक्ट हो जाता है बट रिजेक्ट क्यूं होता है किसी को पता नहीं होता है बट इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि एक्चुल में रिजेक्ट क्यूं होता है और किस तरके से होता है क्या हमें साबधानी बरतनी चाहिए जिससे कि हमार जाती रिजेक्ट ना हो जब भी हम कास्ट सर्टिपिकेट बनाएं तो रिजेक्ट ना हो और इसके अंदर कौन-कौन डॉकुमेंट लगते हैं वह भी जानेंगे तो चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं और हम फॉर्म को फिल करके आपको दिखाते हैं फिर आपको लास्ट हमेंटर करेंगे तो यहां पर पहुंच जाएंगे और हमारे डैस्ट बोडों पर रूचका है हमें जाती बनाने के लिए दो आपस मिलते एक तो अगर हमने रजिष्ट्रेश्ट कर लिए यहां से लॉगिन कर सकते हैं और यहीं से आएंगे और यहां पर जाती का उप्शन तो हम हम यहां से तीन लेक्ट है तो जो भी आ बनाना चाहते बना सकते बड़र यहां पर हैं अब इसको हमें किस करना होगा तो किसраш करें गे सबसे पर ने जरेख करेंगे देड के फिर मधर से लेंगे तो अगर उनका साधी हो गया तो अजमेर नाम डाल सकते हैं आपे आवेधन को मजब डालेंगे और यहां पर इमेर डी डालेंगे फिर यहां पर यहाँ पर नीचे में देख रहे हैं वर्तमान पता वह जहां पर रहार हैं अगर कई जह तो यहां पर देंगे करना होगा यहां पर लिखना होगा यह आटमाटिक हिंदी लेंगे लिखेंगे और फिर अगर सेम पता रहेगा तो यहां पर करेंगे यहां पर यहां पर आएंगे और कस्टमर का जो भी फोटो है अब ध्यान देने वाले बात यह है कि अगर आप जाती करते हैं तो उसका उपजाती भी आता है और बहुत सारे लोग यही गलती करते कि उट जाती स्वेक्ट नाहीं करते जिसके करनन उसका रोंग आ जाता है तो चलिए हम यहां पर देख लेते हैं यहां पर यहां से प्रोसीट करेंगे तो यह हो जाएगा इसके आगे फिर आपको फीडियो अप्लोड करना पता डोकुमेंट चलिए फिल लेते हम यहां पे टोटली फिल कर चुके हैं यहां पर सारा चीज हम फिल कर लिया है यहां पर इंगली समय की यह पर करेंगे और से करेंगे और हम चुछ को बाता पर से करेंगे करेंगे हम यसे में अप्लोड किये थे और जिसके करन इविन नहीं होता है यह मेरा यहां पर यह हो चुका है यह receipt number आ चुके हैं तो हम इसे print out कर लेंगे या इसे हम save करके रग देते हैं अब हम आपको बताते हैं कि आप क्या क्या document देंगे जिसके कारण आपका जाती reject ना हो तो यहां पर हम आते हैं सबसे पेड़े हम आपको पीडियव दिखाते हैं कि इसके अंदर क्या क्या है तो देख सकते हैं इस पीडियव के अंदर एक के वाला है जिसमें कि यहां पर जाती लिखा हुआ है कि आप किस जाती से आते हैं इसके बाद हमारा आधार काड है और उसक इसमें एड कर सकते हैं अगर आपके पास यह पहले से जाती है तो आप जाती यह दे सकते हैं आपका अधार काड होना चाहिए और यह आपका के बारा होना चाहिए तो यह तो आपका यह जाती कभी रिजग नहीं होता है बट इससे भी बैटर तरीका क्या है कि जैसे आप अप करने के बाद आपको रिसीप मिलने के बाद यह जो आपने डोकुमेंट इसके अंदर लगा है इनका फोटो कॉपी निकाल ले अपने ब्लॉक जहां से आपने यह आटपीस कॉंटर पर लेके जाएंगे और उनको अगर आप बोलेंगे कि हमें दो तीन दिन में चाहिए हमें अ अगर आप यह भी डोकुमेंट दे देते हैं तो आपका यह रिट्यक्ट नहीं होगा आपको पता चलगी होगा हम जाती किस तरीके से बनाएंगे और कैसे डोकुमेंट अप्लोड करेंगे जिसके कारण हमारा जाती रिजेक्ट ना हो चलिए मिलते हैं इस वीडियो को लाइ देखने के लिए चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो